कल अतीक के लड़के असद और उसके शूटर गुलाम के एनकाउंटर के बाद जो मजहबी सियासत तेज हुई वो आ, माफिया गिरोहों से भी ज़्यादा खतरनाक है। ये वही सियासत है जो ऐसे अपराधी पैदा करती है, उन्हें संरक्षण देती है और उन्हें सत्ता के समानांतर अपनी सत्ता खड़ी कर लेने की छूट देती है। मैं एक उदाहरण देता हूं कि कितनी आप क्या कहेंगे, मतलब आप क्या शब्द इस्तेमाल करेंगे, कितना झूठ का आडंबर रहे। परसों पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक ढाई लाख रुपए का इनामी बदमाश एनकाउंटर में मारा गया, राणा में नाम भूल रहा उसका। आपने उसके एनकाउंटर पर कहीं हंगामा सुना? ढाई लाख का इनामी वो भी था, छोटा मोटा बदमाश तो था नहीं, सुना कहीं? असदुद्दीन ओवैसी, samajwadiparty, Bahujan Samaj party से लेके और महुआ मोइत्रा तक, टीएमसी तक, और सब लोग मैदान में उतर आए हों तीर कमान लेके, कहीं सुना था? नहीं ना। किसी ने ऐसा बोला था कि संविधान की हत्या हो गई? किसी ने बोला ऐसा कि भाईचारा की हत्या हो गई? अब भाई कौन है, चारा कौन है, छोड़ दीजिए। आपने नहीं सुनोगे, नहीं बोला ना। क्यों नहीं बोला? क्योंकि वो जो राणा एनकाउंटर में मारा गया पश्चिम में, असद के एनकाउंटर से ठीक एक दिन पहले, वो हिंदू था, इसलिए वो, वो उस एनकाउंटर में ज्यादा चिल्लपों की जरूरत नहीं महसूस हुई सियासत को। इसमें है क्यों? एनकाउंटर तो एनकाउंटर है, एक सी चिल्लपों दोनों पर क्यों नहीं मचेगी, क्यों नहीं मचनी चाहिए? यही वो है मजहब की सियासत। आप माफिया का मजहब आगे रख के चलना चाहते हैं। कहा जा रहा है कि भाई भाईचारा को खंडित कर दिया गया, मतलब अपराधी अपराध करते रहें, उसके बाद निर्मुक्त घूमते रहें, भयमुक्त रहें, तो भाईचारा जिंदाबाद। ऐसे भाईचारे का वो क्या किया जाए, ओढ़े कि बिछाया जाए? पड़ताल इसकी भी होनी चाहिए कि अतीक और मुख्तार जैसे लोग इतने बड़े हो कैसे जाते कि इंसान की खाल उधेड़ कर उसका शरीर चौराहे पर फेंकवा दे और फिर पुलिस को पूरी शान के साथ सूचना दे कि हमने किया है। ये लोग ऐसे हो कैसे जाते हैं? आज शाम पांच बजे रही मेरे साथ, इसी मसले को समझने की कोशिश करेंगे कि जो अपराध में भी मजहब है, मजहबी एंगल है, वो कितना खतरनाक होता है।
वो पुलिस के हाथ पांव बांध देता है, वो सुरक्षा एजेंसियों के लिए संकट पैदा कर देता है। सत्ता का भोला और अभद्र किस्म का संरक्षण ऐसे अपराध को मिलता रहता है। क्यों? क्योंकि हम माफिया का मजहब देखने के आदी हो गए। अतीक और राणा बराबर क्यों नहीं हो? अपराधी अपराधी है। क्या इसलिए कि उसका मजहब एक विशेष मजहब है इसलिए ये सियासत हो रही है? लाख टक्के का सवाल है। आज शाम पांच बजे इसी का पोस्टमार्टम करेंगे, मेरे साथ रहिएगा। धन्यवाद।